हेलो बच्चो तो आज हम आ चुके हैं लेकर क्लास 9 का चैप्टर नंबर 2 पॉलिनॉमियल जो हम कम्लीट करने वाले हैं आज मात्र 15 से 20 मिनिट के अंदर और इसके अंदर कुछ ऐसे क्वेस्टेंस भी करा हुआ जो की आपके ग्राम में एज़िपेज भी पूछे जा सकते हैं cake जैने सारी चीज समझेंगे चल यह स्टार्ट करते हैं without wasting anytime चलते सबसे पहले बात करते सर पॉलिनोमियस क्या होता है था सो पॉलिस्टे का मतलब होता है मैं नि और नोमें नो चीजे मिलके बनता है तब बनता है था पॉलिनोमियस बनता है आप बोल सकते हैं पॉलिनॉमिल के बाद क्या क्या हो सकता है जो एक्स होता है यह पावर देखते हो आप और उसके बाद को एफिशन्ट होते हैं तो इस सारी चीजे में आपको जो स्टेंडर्ड वहां में उससे समझाने कुशी करता हूं जैसे कि आपके बाद स्टेंडर्ड वहां में A0 X की पावर N प्लस A1 X की पावर N माइनस होना ऐसे चलता जाएगा राष्ट में A N माइनस 1 X की पावर 1 और A N आएगा तो यह क्या है यह तो है आपका constant कौन है सरी है constant इसकी पाद कोई भी X का variable नहीं है और यह होता है आपका coefficient यह A1 A0 A2 यह क्या है coefficient और जो सबसे बड़ी पावर है जो की क्या है N जिसको आप कहते हो degree क्या बोलते हो आप इसे degree तो यह जो डिगरी होगी इसके साथ जो coefficient होगा जो भी value होगी मान लिए 1 है 2 है root 2 है root 3 है वो होगी leading coefficient तो आप बोल सकते हैं यह A0 A1 A2 A3 A1 यह सब क्या है रियल नंबर्स होगे रियल नंबर में क्या क्या होता है rational भी हो सकता है irrational भी हो सकता है ठीक है फिर A0 कभी भी 0 नहीं होगा फिर N जो है whole number whole number का मतलब तर natural number क्यों नहीं भाई 0 भी तो होता है 0 1 2 3 यह सारे number क्या होता है whole number और यह power जो है whole number में होगी ठीक है अब अगर मैंने आपके कहा कि सर पॉलिनोमल चेक करो क्या करो सर चेक करके बताओ कि पॉलिनोमल है क्या नहीं है तो कैसे बताओगे आपको यह सारी condition verify दरनी पड़ेगी ठीक है चलिए देखते है मैं आपको एक देख गाम पर देता हूँ आप लोग मुझे आसर देते रहे ना आपको कहा दर एक स्क्वेर प्लास 3x-4 आपने कहा सर एक्स की पावर टू एक्स की पावर क्या होगी यह एक्स की पावर दीरू होती है इसका मत असलब है ना यह वान हो जाता है तो आपको दिख रहा है यहां पर होल नंबर है सारे जितने भी पावर दें डिगरी क्या है डिगरी है सर तो आपको एक बास समझ में कि सर यह एक पॉलिनॉमियल है ठीक है चलो मैंने कहा सर रूट टू एक्स की पावर 3-4 रूट टू एक् कोईभिशेंट है ना और कोईभिशेंट क्या होता है रियल नंबर होता है तो यह रियल नंबर हो सकता है पर यह यह देखो यह हैの यह वाने होल नंबर यहां कुछ नगा तो ये भी क्या है पॉलिनॉमियल अच्छा मैं अगर आपको एक और एक्जाम्पल देता हूँ 3x स्क्वेर माइनस रूट 2 x प्लस 1 अपॉन अपॉन एक्स अब क्या कहते हो आप अब आपको जोगे तर ये क्या हुआ 1 अपॉन अपॉन एक्स अगर मैं इसको 1 अपॉन एक्स को लिखूँ तो ये हो जागा एक्सी पार माइनस 1 तो माइनस 1 क्या होल नंबर है आपको लोगे 9 तो मतलब ये पॉलिनॉमियल नहीं होगा अगर मैं आपको देदू रूट x माइनस 3x स्क्वेर तो ये भी एक पॉलिनॉमियल नहीं है क्योंकि यहाँ पर x की पावर क्या है 1 by 2 ये भी होल नंबर नहीं है तो ये चीजों का ध्यान रखना है कही बार ऐसे कह सीधे के सीधे कॉश्यन आपको एक्जाम में पूछने जा सकते हैं चलिए आगे चलते हैं पॉलिनॉमियल आपको सारे पॉलिनॉमियल के नाम याद होने चीज़िए पहला नंबर ऑफ टर्म के बिस्टिस पे जो होता है मोनोमियल जिसकी सिंगल टर्म होती है जैसे कि एक्जाम्पल में लिखा हमने x या फिर 3x स्क्वेर है ना ये क्या है मोनोमियल एक टर्म वाला फिर बाइनोमियल मतलब दो टर्म वाले जैसे आप बोल सकते हो सारे 2x प्लस 1 है ना और ट्राइनोमियल बोलना तो आप बोलोगे सारे x स्क्वेर प्लस 3x प्लस 1 इस तरीके से ये होते हैं 3 टर्म वाले ट्राइनोमियल पिर univariate number of distinct variable मतलब single variable सिर्फ अकेला x तो x square हो x cube हो लेकिन एक ही variable होना चाहिए तो इस bivariate मतलब दो variable जैसे x plus y x square plus y square है ना तो ये क्या है bivariate और trivariate क्या होगा सार आप बोलो के सार x plus y plus z जिसके तीन variable हो जाएंगे हो हो जाएंगे क्या trivariate पिर आता है सबसे important on the basis of degree सबसे important है सर यह है ना degree के बैसे 0 degree होते है constant क्या होते है सर यह constant जिसको आप बोलोगे 1 5 3 by 2 यह सब क्या है constant पिर होता है 1 degree जो होते है linear polynomial linear polynomial जैसे की ax plus b standard form लिख देता हूं समझ में आ जाएगा a की value भी कोई number होगा b की value भी number होगा जो की real number होगे पिर आता है quadratic जिसकी 2 degree है वो होते है quadratic इसका form होता है x square plus bx plus c equals to कुछ भी हो सकता है 0 तो नहीं होगा 0 हो जाता हो equation हो जाएगा है ना फिर आता है आपके पास cubic जिसकी degree है 3 और का standard form में ax cube plus bx square plus cx plus d ठीक है और यह होता है n जिसको आप क्या होगे polynomial और कोई होगी इससे बड़ी पावर तो वह हमेचा polynomial खिलाएंगे clear है चलो अब बात करते है degree find नहीं कुछ बच्चों को degree find करने बता नहीं अब चलता कि यार कैसे बता है अब आप बोलोगे सबसे बड़ी आप बोलोगे highest power highest power क्या है आप बोलोगे highest power है सर यहां पर 3 तो यहीं तो यहीं आपकी degree होगी यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर यहां तो यहां पर बोलोगे समझ में आया चाल आगे बात करते है zeros of polynomial zeros of polynomial होता क्या है जैसे माल दीजिए आपको मैंने यह दिया इसमें मैं x की ऐसी कोई value पूट कर दूँ जिससे यह पूरा 0 हो जाए ना एक की ऐसी value पूट कर दूए यह पूरा 0 हो जाए तो वह कहलाएगा zeros of polynomial जैसे कि for example आपके सामने कोई भी polynomial है पी एक उसमें मैंने पूट करा alpha क्या पूट करा सर मैंने alpha पूट किया alpha पूट किया एक सी जागे alpha कर दिया तो मान लो जहां पर एक सी एक अलफा कर जाए तो क्या हो जाए तो जो अलफा है जो 0 है वह 3 हो गया तो अलफा जो है या फिर 0 जो है वह 3 हो जाए ठीक है ऐसी quadratic polynomial तो उसके दो 0 दोते हैं है न अलफा और बीटा है न वह आगे समझते है फिर बात करते है value of polynomial अब value of polynomial क्या होता है सर वही तो हुआ जो आपने 0 की बात करी वही वैल्यू होगी मालो 0 आया तो वैल्यू क्या ही जिरू वैल्यू कुछ और आई तो वह वैल्यू होगी जैसे कि for example इसने का है x की value 1 पुट करने पर क्या value आईगी तो आप कुछ नहीं करोगे 5 इंटू 1 स्क्वेर माइनस 3 इंटू 1 प्लस 7 आप बोलोगे सर पाइप का हो जाएगा 5 माइनस 3 का माइनस 3 और यह प्लस 7 तो आप कैस वैल्यू क्या गई वैल्यू क्या गई वैल्यू आईए 9 तो आप इसका ऐसे भी लिख सकते हो स्क्वेर माइनस 2 एक्स में एकस की वैल्यू क्या पुट करी एकस की वैल्यू आपने वाट करी 2 करो यह भी इसका जीरो है तो आप बोलोगा दोनों ही इस पॉलिनॉमियल के जीरो कहलाएंगे दो जीरो ते एक अलपा हो गया एक बीटा हो गया ठीक है चलब आगे बात करते हैं यह सबसे इंपॉर्टन टॉपिक है इस क्लास में और यह आगे आपको बहुत काम आएगा आपके चार सालों तक या फिर आपकर मैं बोलू 9 10 के बाद 11 और 12 यहां तो काम आएगा आगे आप कुछ भी करो किसी भी तरह की ग्रेजुएशन करो कुछ भी करो मां काम आता है ठीक है तो चलिए क्या करते हैं तर फैक्टराइजेशन क्या होता है फैक्टराइजेशन एक पर हम पॉलिनॉमिल का फैक्टराइजेशन करते हैं इसका मतलब क्या है कि जो फैक्टर आइंगे उनको मल्टिप्लाइब करने पर जो पी एक्स पॉलिनॉमिल है वही आना चाहिए तो चलिए क्या करते हैं इसमें पहला मैत्रोड दर श्प्रिटिंग देल टम एक होता है फ पॉलिनॉमिल यह है आप से बोलाए कि एक्स प्लस टू जो है इसका प्यक्टर है या नहीं तो चेक करने लिए तो आप क्या करेंगे आप बोलोगे तो यहां पर नहीं यहां पर देखो प्लस 3 इंटू माइनस 2 का स्क्वेर प्लस 5 इंटू माइनस 2 प्लस 6 अब चेक करो यह जागा तो टू जा 4 पो टू जा 8 माइनस का 8 प्लस 3 पो जा 12 था ना प्लस का हो जागा यह फिर माइनस 10 और यह प्लस 6 ठीक है 16 ने 6 तो अब आप चेक करो यह दोनों मिला के 18 यह दोनों पट गया आगया 0 तो मतलब ये 0 हो गया और अगर ये 0 हो गया तो आप ये भी कह सकते हो कि प्लस 2 इज फैक्टर ओफ दी पी एक्स पॉलिनॉमियल मतलब यही आपकी फैक्टर थ्योरम होती है यही समझ लो फैक्टर थ्योरम यही होती है अब यह वाला आप मुझे चेक करके बताओंगे क्या यह नहीं और इसका अंसर आप लोग उज़े कमेंट में दो के दो सबसे इंपॉर्टन टॉपिक है सबसे ज़्यादा जरूरी है एक्जाम में हंड्रेड पर्सिंट क्वेश्चन आएगा नोट कर लो इस पास क्या है सबसे पहले क्या करते हैं इसको इससे मंटिकला करते है आप बोलोगे आज़ेगा नाइन एक्स स्क्वेर लेकिन किसका अब इसमें आपको ये बताना है कि मैं कैसे मृटिप्लाइब करूं या कैसे प्लस माइनस करूं तो आप बोलोगे सर्फ दो टुकुडे करते हैं एक से स्क्वेर या निखा माइनस नाइन एक सरूँ और प्लस वन एक सरूँ तो नों को मेंटिप्लाइ करने पर नाइन स्क्वेर आ रहा है बिल्कुल आ रहा है तो आपके पास काम हो गया हमने ग्रूपिंग मेथड बढ़ा है क् यहाँ पर आजागा प्लस वन तो आप बोलोगे यह दोरो कॉमन निकाला लो एक स माइनस नाइन कॉमन निकाला और यहाँ पर बचा एक स्प्लस वन यह क्या है यह दोनों है फैक्टर क्या है यह फैक्टर लेकिन अगर मैं आपते कहूँ जीरोज बताओ अगर मैं आपते कह प्लस माइनस प्लस के साथ इन दोनों को मल्टिप्लाइब करने पर मतलब 30 आया तो इसके दो नंबर निकालो 17 का कुछ होता है गया इसको पांच था इसको पांच ही लिख दो ठीक है अब इसको तोड़ा अपने का सर यह हो जाएगा प्लस का 2x प्लस का 15 सब्सक्राइब दोनों को जोड़ो 17 तो देखो वाई ग्रॉपिंग मेतोड आप लोगे एक्स तो आएगे से साथ में टू भी आ जाएगा तो यहां पर पच्छा किसना और यहां क्या बच्छा 5 तो आपके पास क्या जाएगा है फ्लस पाइव यह क्या है सर यह है कि और जिरो एट क्या होंगे जिरो चैनलों के मता अब आप कमेंट में बताओगे कि च्छा होने माले हैं इस इसके जिरो पर में जरूर बता ठीक है जाए चलता आगे जलते हैं एक नोट है यह छोटे-छोटे-च्छे जो आपको याँ रखने कि कोई भी non-zero constant polynomial होता जिसका कोई 0 नहीं होता वालब 3 है इसका कोई 0 नहीं है ठीक है ठीक है फिर linear polynomial के हमेशा एक या एक ही रूट होगा है न हमेशा maximum एक ही रूट होगा एक होगा तो यह जो रूट होते ही जिरो कहलाते है ठीक है दोनों एक ही चीज़ है चलो पिर any quadratic polynomial will have maximum 2 रूट या तो एक भी नहीं होगा या फिर 2 होगा है ना और तीसरा है cubic जिसके maximum 3 रूट होगे या 2 होगे या ए आगे बात करते हैं कि identity सर यह बहुत important identities है हमारे exam में इन identities से question 100% बनते हैं तो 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 100% आएंगे एक होगया और दूसरा हो गया identity ठीक है तो पहली identity a x plus y का whole square x square plus 2xy plus y square सबको याद है फिर minus हो जागा तो या बीच मैनस हो जागा फिर x square minus y square यह तो आपने नमर से श्रम में बढ़ा था x square minus y square x plus y x minus y फिर x plus a into x plus b तो x square plus a plus b into x plus a b और उसके बाद 5 का identity है अगर x plus y plus z का whole square हो जाएगा तो वही same process x square plus y square plus z square 2xy 2yz 2zx simple फिर cube में x cube plus y cube plus 3xy into x plus y इसको solve करके भी लिख सकते हैं जैसे हैं बता रहूँ है x minus y का whole cube x cube minus y cube minus 3xy into x minus y अब इसको मैंने multiply कर जाएगा इसको इदर multiply कर दिया तो यह तो सेम आ जाएगा यह भी सेम आ जाएगा तो यहां क्या जाएगा 3x square y minus का और यह minus minus प्लस करके हो जाए ठीक है ऐसी अगर मैं बात करूँ एक और identity है बहुत ज्यादा important है x cube plus y cube plus z cube है ना is equal to worry plus z cube minus 3xyz इसमें क्या होता है x plus y plus z square minus xy minus yz minus zx होता है यहां पर bracket आएगा अब एक special case होता है यहां पर लिकलो special case क्या होता है सर्वो अगर x plus y plus z 0 आ गया तो x cube plus y cube plus z cube equal to 3abc होगा याद कर ले ना यह इससे काफी question direct solve हो जाता है ठीक है चलो अब करतें एक question evaluate 105 and 106 multiplication है without direct multiplication क्या करोगे सर अब बोलोगे सर यहां पर 100 plus 5 into 100 plus 6 तो आपको दिखा यह x plus a x plus b तो आप बोलोगे सर x square plus a plus b 5 plus 6 into x plus 5 into 6 बोलेगे तो 5 into 6 लगा दी property property क्या लगाई है x plus a x plus b वादी ठीक है तो आपको यह हो जागा 100 0000 प्लस 530 तो यह हो जागा 3000 और यह हो जागा 30 तो अब आप इसको जोड़ दो तो आपके पास जागा 1130 फाइनल आज ठीक है चलो अगला question देखते हैं इस question में थोड़ा से दिमाग लगा 104 का क्यों कुछ बच्छे multiply करने में यह जाथ है लेकिन भाई सब्जेक्टिव होगा तो आपके लिए करने से काम नहीं चलेगा तो 100 प्लस 4 का होल क्यों आइडेंटिटी आदे देखो आंसर आप चेको गया मैं सिर्फ आइडेंटिटी बताऊंगो यहां पर ठीक है 100 क्यूब प्लस 4 क्यूब प्लस 3 इंटू 100 इंटू 4 इंटू 100 प्लस 4 भाई मैंने आइडेंटिटी बता दिया देखो a cube या फिर x cube plus y cube plus 3xy into x plus y मैंने identity बता दी है answer आप ही निकालोगे क्योंकि मैं निकाल लूँगा तो मेरी calculation अच्छी होगी आप निकालोगे तो आपकी calculation अच्छी हो जाएगी ठीक है तो फटा-फट से calculate कर दो और answer मुझे comment में बताते जाना ठीक है चालिए अगला question देखो अब इस question में देखो यह क्या है सर एट x cube plus y cube plus 27z cube minus 18xyz 3x plus z तर दीख रहा ही है पढ़िए न identity क्या करोगे आप बोलोगे सर एक्स plus y plus z लेकिन x क्या है आपके 2x यह क्या है 2x का whole cube यह y का whole cube और यह है 3z का whole cube minus 3 into 2x into y into 3z देखो 3 2 is a 6, 6 is a 18 आ रहा है के नहीं आ रहा है ना तो लगा हूँ identity बोलोगे 2x plus y plus 3z ठीक है minus 9 आए गा है नहीं कहीं पर क्योंकि है ही नहीं ठीक है फिर देखो इसका square 4x square plus y square plus 9z minus xy xy बोलो तो 2 into y तो यह जागा 2xy minus yz 3yz फिर zx तो आप बोलोगे 2,3,6 xz यह आपका final answer होगा यह हो गया प्राक्टराइज बाइ यूजिंग दी आइडेंटिटीज क्लियर है समझ में आया तो मेरे ख्याल से सबको क्लियर हो गया होगा कि इस तरह के question exam में आते हैं और यह आपके लिए बहुत important है ठीक है तो मेरे ख्याल से जब्टर बहुत जल्दी खताब हो चुका है अब हम अगले चैप्टर का वीट करते हैं चैनल सब्सक्राइब कर लो बेल ऐकेन हिट कर लो और बने रहेगा इस तरह के साथ क्योंकि बहुत कुछ आना बाकी है तो अल्ट बैस बाबाए एंड टेक केर